Hi guys, welcome back to the channel. तो आज की इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 8 को। चैप्टर नंबर 8 का नाम है cell the unit of life. तो इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे कि सेल क्या होता है, cell theory के बारे में पढ़ेंगे और एक पूरा ओवरव्यू लेंगे सेल के बारे में, और हम लोग prokaryotic cell और यूकैरियोटिक सेल्स की ऑर्गेनेलीज के बारे में पढ़ेंगे और उन दोनों के डिफरेंस के बारे में भी पढ़ेंगे। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं cell the unit of life chapter का इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन स्टार्ट करने से पहले आपको यहाँ पर एक साइंटिस्ट हैं जिनका नाम जी एन रामाचंद्रन है, जो कि एक इंडियन साइंटिस्ट हैं। इन्होंने इनकी डिस्कवरी के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। तो जो इनकी डिस्कवरी है उसके ऊपर क्वेश्चन भी पूछा गया है। इनकी डिस्कवरी थी alpha helix and beta sheets structure जो थे हमारे बायोमोलिक्यूल्स के अंदर, हम लोग आगे जाके प्रोटीन के जो स्ट्रक्चर होते हैं उनके उसके ऊपर इन्होंने जो है स्टडी की थी और इन्होंने बायोपॉलीमर्स नाम से एक, एक सेटअप भी बना, एक सेटअप भी करवाया था इंस्टीट्यूशन को। तो ये जो है हमारे इंडियन साइंटिस्ट हैं, इसलिए हमें इन्हें पढ़ना काफ़ी ज़रूरी था। तो आइए अब हम लोग देखते हैं इसका इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन में हमें बताया जाता है कि जो सेल्स होते हैं, यानी आप लोग कह सकते हैं कि कोई भी एक ऑर्गेनिज्म जो कि लिविंग है या फिर जो नॉन लिविंग है, उसमें यही एक डिफरेंस होता है कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो छोटी-छोटी यूनिट्स से मिलकर बने हुए होते हैं और वो जो यूनिट्स होती हैं वो लिविंग होती हैं। तो अब जो हमारे जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं वो सब बने हुए होते हैं सेल से, और कुछ सेल्स जो होते हैं वो सिंग कुछ ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो सिंगल सेल से बने हुए होते हैं। तो जो ऑर्गेनिज्म सिंगल सेल से बने हुए होते हैं उन्हें हम यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं, और कुछ जो होते हैं ऑर्गेनिज्म वो बहुत सारे सेल्स से बने हुए होते हैं, तो हम उन ऑर्गेनिजम्स को मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स कहते हैं। अब अगला सवाल हमारे माइंड में यही आता होगा कि एक सेल क्या होता है। बेसिकली एक सेल वो होता है जो एक सबसे छोटी यूनिट होती है किसी भी ऑर्गेनिज्म की, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की सबसे छोटी यूनिट जो कि सारे फंक्शंस को परफॉर्म कर सके लाइफ एग्जिस्ट करने के लिए। अगर हम लोग यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर जैसे हमें पता है कि केवल एक ही सेल होता है और वो अकेला सेल अपनी इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस को शो करता है बहुत ही अच्छे तरीके से, क्योंकि वो सारे ही एसेंशियल फंक्शंस जो कि लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि डाइजेशन हो गया, रेस्पिरेशन हो गया और एक्सक्रीशन हो गया, अदर जो भी वेरियस फंक्शंस होते हैं लाइफ के, वो सबको अच्छी तरीके से कंप्लीट कर पाता है। अब जो भी चीज़ अगर एक सेल से कम हो, यानी एक सेल से anything less than a complete cell ensure independent living, यानी कोई भी चीज़ जो कि सेल से कम हो, यानी पूरा सेल के स्ट्रक्चर को नहीं दिखा पा रही हो, वो कभी भी लिविंग नहीं हो सकती। तो सेल इसीलिए कहा गया है, ये जो लाइन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है।
मैं इसको एक बार अंडरलाइन कर देता हूँ। Hence cell is the fundamental and structural and functional unit of living organisms. अब सबसे पहले, अब ये जो चीज़ है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ भी लिया जाता है कि सबसे पहले किसने देखा था सेल को और किसने डिस्क्राइब किया था। तो ल्यूनहॉक, एंटोन वॉन ल्यूनहॉक ने सबसे पहले देखा भी था सेल को और डिस्क्राइब भी इन्होंने ही किया था एक लिविंग सेल को। अब आगे चलकर जो रॉबर्ट ब्राउन नाम के साइंटिस्ट हैं उन्होंने डिस्कवर किया था न्यूक्लियस को। अब जब माइक्रोस्कोप की इन्वेंशन हुई, माइक्रोस्कोप की इन्वेंशन और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की इन्वेंशन से जो सेल की जो स्ट्रक्चरल डिटेल्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे से हमें देखने को मिली। यानी सेल इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का जो है काफ़ी योगदान रहा था हमारे सेल के स्ट्रक्चर को देखने में। अब हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है cell theory. Cell theory हमारे दो साइंटिस्ट ने मिलके दी थी, एक स्क्लीडन ने और दूसरे जो साइंटिस्ट हैं उनका नाम है श्वान। स्क्लीडन और श्वान दोनों ने मिलके जो है हमें cell theory दी है। इन्होंने थ्योरी दी थी, लेकिन इनकी थ्योरी में एक चीज़ की दिक्कत थी, उसे आगे चल के रुडोल्फ विर्शो नाम के साइंटिस्ट ने अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर दिया था। यानी आप लोग कह सकते हैं कि इन तीनों साइंटिस्ट ने, Schleiden, Schwann and Rudolf Virchow, इन तीनों साइंटिस्ट ने मिलकर cell theory को फॉर्मुलेट किया था। अब जो हमारे स्क्लीडन थे वो एक जर्मन बॉटनिस्ट थे, उन्होंने बहुत सारे प्लांट सेल्स को देखा था एक माइक्रोस्कोप के अंदर, और जो हमारे श्वान हैं उन्होंने different types of animal cells को देखा था और ये भी बताया था कि जो एनिमल सेल हैं उनके चारों तरफ एक थिन यानी पतली आउटर लेयर है जो कि हम लोग आज जिसे कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और उन्होंने यह भी बताया था कि जो प्लांट हैं उनके अंदर प्रेजेंस है सेल वॉल की, यानी सेल वॉल प्रेजेंट होता है प्लांट टिश्यूज के अंदर, और ये एक यूनिक कैरेक्टर है प्लांट सेल्स का। अब आगे चल के श्वान जो है उन्होंने अपनी हाइपोथीसिस दी थी। श्वान प्रपोज द हाइपोथीसिस कि जो बॉडीज है प्लांट्स और एनिमल्स की, bodies of plants and animals are composed of cells and products of cell. अब आगे चल के यही बात जो श्वान ने बोली थी उसी को जो स्क्लीडन और श्वान ने है दोनों ने मिलके बताया और उसी को उन्होंने फॉर्मुलेट कर दिया cell theory की तरह। तो ये जो थ्योरी थी इन्होंने जो दी थी वो पूरी तरीके ये एक चीज़ में एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी कि जो नए सेल्स है वो किस तरीके से बनते हैं। However did not explain as how new cells are formed. ये जो चीज़ थी कि कैसे नए सेल्स बनते हैं, ये जो थ्योरी थी, ये cell theory जो स्क्लीडन और श्वान ने दी थी वो इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी। फिर आगे चल के जो रुडोल्फ विर्शो नाम के साइंटिस्ट थे उन्होंने एक्सप्लेन किया था कि जो सेल्स डिवाइड होते हैं और नए सेल्स बनते हैं किससे बनते हैं, प्री एग्जिस्टिंग सेल से बनते हैं। New cells are formed from the pre existing cells. Cell division, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, जो सेल डिवीजन होता है उसके थ्रू जो है हमारे नए सेल्स बनते हैं, और सेल डिवीजन किस में होता है, हमारे पुराने सेल्स के अंदर होता है, जैसा कि यहाँ लिखा है ओमनिस सेलुले ई सेलुले। अब आगे चल के इन्होंने मॉडिफाइड कर दिया था स्क्लीडन एंड स्वान की हाइपोथेसिस को, और अब जो cell theory आई वो एग्जैक्टली ये है।
ये दो लाइन ही हमारी cell theory है। तो देखिए पहली लाइन क्या कहती है। पहली लाइन कहती है all living organisms are composed of cells. ये बात हमें पता है कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो सेल्स से बने हुए होते हैं, सेल्स या फिर प्रोडक्ट ऑफ सेल्स से बने हुए होते हैं। और जितने भी नए सेल्स हैं, all cells arise from pre existing cells. नए सेल हमेशा पुराने सेल से मिलकर बनते हैं। आइए तो अब हम लोग देखते हैं एक सेल का पूरा ओवरव्यू। तो सेल के ओवरव्यू के अंदर हम लोगों ने सबसे पहले दो सेल लिए हैं जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो पहला सेल जो लिया है वो हमने अनियन पील सेल लिया है और दूसरा जो लिया है हमने ह्यूमन चीक सेल लिया है। दोनों को हम लोग माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे। माइक्रोस्कोप के अंदर देखने पे हमें देखने को मिलता है कि जो अनियन सेल है जो कि एक प्लांट सेल है, अनियन सेल हमें पता है कि एक प्लांट सेल है, और अनियन सेल और जो हमारा ह्यूमन चीक सेल है उनके अंदर एक ही डिफरेंस है जो कि है सेल वॉल। सेल वॉल जो है हमारे प्लांट सेल यानी कि अनियन सेल के अंदर प्रेजेंट है और सेल मेम्ब्रेन भी जो है इसके अंदर प्रेजेंट है। हमारे प्लांट सेल के अंदर सेल वॉल भी प्रेजेंट होती है और सेल मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट होती है। और अगर हम लोग बात करते हैं ह्यूमन चीक सेल की, तो ह्यूमन चीक सेल के अंदर एक आउटर मेम्ब्रेन होती है जो कि डेलिमिटिंग स्ट्रक्चर होती है, मतलब ठीक ठीक दिखती है। उस स्ट्रक्चर ऑफ सेल को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को हम लोग कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। अब सेल के अंदर जो है एक डेंस मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर होता है। डेंस यानी घना, घना मेम्ब्रेन बाउंड यानी मेम्ब्रेन, बहुत सारी मेम्ब्रेन से बंधा हुआ, उस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, उस स्ट्रक्चर को हम लोग कहते हैं न्यूक्लियस। अब ये जो न्यूक्लियस होता है वो कंटेन करता है क्रोमोसोम्स को, यानी न्यूक्लियस के अंदर ही क्रोमोसोम्स होते हैं। और क्रोमोसोम्स के अंदर, जैसा कि आपने पीछे टेंथ क्लास में पढ़ा होगा, क्रोमोसोम्स के अंदर जो है जेनेटिक मटेरियल होता है जिसे हम लोग डीएनए कहते हैं। और मैं आपसे एक अभी क्वेश्चन पूछता हूं कि आप लोग डीएनए की फुल फॉर्म मेरे को कमेंट्स में लिख कर बताएंगे। तो अब जो सेल्स हैं जिनके पास मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियाई होती है, अब यहाँ से जो है हमारी थोड़ी थोड़ी इंपॉर्टेंट बातें शुरुआत हो जाती हैं। प्रोकैरियोटिक्स और यूकैरियोटिक्स में हम लोग डिफरेंस करना देखेंगे। तो वो सेल्स जिनके पास मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियाई होता है उन्हें हम लोग यूकैरियोटिक कहते हैं, और वो सेल्स जो जिन cells that lack membrane bound nucleus are called prokaryotic. यानी जिस भी सेल के पास अगर न्यूक्लियस के चारों तरफ मेम्ब्रेन है तो वो यूकैरियोटिक कहलाएगा, और जिस भी सेल के पास अगर न्यूक्लियस के चारों तरफ मेम्ब्रेन नहीं है तो वो प्रोकैरियोटिक कहलाएगा। और दोनों ही प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक के अंदर जो सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स होता है, सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स यानी साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म जो है वो वॉल्यूम ऑफ सेल को कंटेन करता है, यानी साइटोप्लाज्म के अंदर ही जो साइटोप्लाज्म ही है जिसके अंदर सारी ऑर्गेनेलीज जो है फिट होती हैं, यानी होती हैं। साइटोप्लाज्म जो है मेन एरिना है, यानी मेन जगह है जहां पर सारी केमिकल रिएक्शंस होंगी जो कि एक सेल को लिविंग स्टेट में रखने के लिए ज़रूरी होती हैं। तो मैं इस चीज़ को अंडरलाइन कर देता हूँ, cytoplasm is the main arena of cellular activities For chemical reaction occur in it to keep the cell in living state. I hope आपको ये जो लाइन है वो आपको समझ आई होगी। मैं आपको एक और बार बता देता हूँ कि जो साइटोप्लाज्म है वो ही सबसे मेन जगह है जहाँ पर सारी केमिकल रिएक्शंस होती है, जिससे कि जो एक सेल है वो लिविंग स्टेट में रहता है। अब अगर हम लोग न्यूक्लियस को एक सेकंड के लिए हटा दें, जैसे कि न्यूक्लियस में हमने डिफरेंस पढ़ा था कि प्रोकैरियोटिक्स और यूकैरियोट्स में क्या डिफरेंस है कि जो हमारे यूकैरियोट्स होती है उनके पास मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियाई प्रेजेंट होता है और जो हमारे प्रोकैरियोट होते हैं उनके पास मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियाई जो होता है वो नहीं प्रेजेंट होता है। तो अगर हम लोग एक सेकंड के लिए न्यूक्लियस को साइड रखते हैं तो जो यूकैरियोट्स होते हैं, यूकैरियोटिक सेल्स, उनके पास और भी कुछ मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट होती हैं और उनमें से जो, जो यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर जो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट होती है उसमें से पहली है हमारी endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosome, mitochondria, microbodies and vacuoles. तो ये कुछ हमारी ऑर्गेनेलीज हैं। यू
एंड जो हमारे prokaryotic cells होते हैं वो लैक करते हैं, यानी उनके पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज नहीं होती। जैसे कि हमारे पास जो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज है जो कि यूकैरियोटिक सेल्स के अंदर प्रेजेंट होती है, वो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज हमारे prokaryotic cells के अंदर नहीं होती। अब एक ऑर्गेनेली है जो कि मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली नहीं है, बट वो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक दोनों में ही मिलती है, और उस ऑर्गेनेली का नाम है हमारा राइबोसोम्स। तो राइबोसोम्स एक अकेली ऑर्गेनेली है जिसकी मेम्ब्रेन बाउंड नहीं है और फिर भी वो यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक दोनों में मिलती है। राइबोसोम्स जो हैं वो हमें साइटोप्लाज्म के अंदर तो देखने को मिलते ही हैं और साथ ही हमें दो ऑर्गेनेलीज और हैं जिसके अंदर वो और देखने को मिलते हैं। तो वो जो दो ऑर्गेनेलीज हैं उसमें से पहली ऑर्गेनेली है क्लोरोप्लास्ट। प्लांट्स के अंदर अगर हम बात करते हैं तो वो है क्लोरोप्लास्ट, जिसके अंदर जो है हमारे राइबोसोम्स देखने को मिलते हैं। अब उसके बाद जो है माइटोकॉन्ड्रिया, अगर हम लोग एनिमल्स की बात करते हैं तो एनिमल्स के अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया और रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इन दोनों पर ही देखने को मिलता है राइबोसोम्स। और राइबोसोम्स के कोई अगर आपसे फंक्शंस पूछे तो आपको सबसे पहले सॉरी फंक्शंस नहीं, अगर कोई कैरेक्टरिस्टिक्स पूछे राइबोसोम्स की तो आपको बताना है कि राइबोसोम्स जो होते हैं वो नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज होते हैं और ये जो हैं यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक दोनों में ही मिलते हैं। और जो राइबोसोम्स होते हैं वो साइटोप्लाज्म के साथ साथ प्लांट्स में क्लोरोप्लास्ट के अंदर देखने को मिलते हैं और अगर एनिमल की बात करें तो वो माइटोकॉन्ड्रिया और रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दोनों में ही देखने को मिलते हैं। तो अब एनिमल सेल जो होता है वो एक दूसरी नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली भी कैरी करता है। और जैसा कि आपने इतना पढ़ लिया है तो आपको ये तो ज़रूर ही पता होगा कि एक जो एनिमल सेल होता है वो या तो यू या यूकैरियोटिक है कि प्रोकैरियोटिक। तो जो हमारा एनिमल सेल होता है वो एक यूकैरियोटिक सेल होता है और जो हमारा प्लांट सेल होता है वो भी हमारा यूकैरियोटिक सेल होता है। यूकैरियोटिक सेल का मतलब इसके अंदर जो न्यूक्लियस है वो फुल्ली डेवलप्ड है, यानी न्यूक्लियस के चारों तरफ एक मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, यानी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। और वही अगर प्रोकैरियोटिक की बात करें तो प्रोकैरियोटिक में जो है मेम्ब्रेन बाउंड नहीं है, यानी मेम्ब्रेन नहीं प्रेजेंट होता, जैसा कि बैक्टीरिया में होता है। या फिर हमारे अगर आप ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन के अंदर जैसे आरबीसी है तो आरबीसी जो है हमारी ये एक एक्सेप्शन है, यूकैरियोटिक है आरबीसी बट फिर भी उसके अंदर जो है प्रेजेंट नहीं होता। आरबीसी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, RBC do not have nuclear membrane. RBC के पास न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होता है वो प्रेजेंट नहीं होता। तो आप ये चीज़ को नोट कर लें क्योंकि ये कई बार पूछ दी जाती है। अब जो हमारा एनिमल सेल है उसके अंदर दूसरी non membrane bound non membrane bound organelle जिसका नाम है सेंट्रोजोम। अब ये जो सेंट्रोजोम है उसका एक ही फंक्शन NCERT में दिया गया है और वो फंक्शन है कि ये सेल डिवीजन में मदद करती है। जैसा कि आपको पता है कि सेल भी जो है डिवाइड होते हैं, बहुत सारे तरीकों से डिवाइड होते हैं, माइटोसिस होता है, मियोसिस होता है, डिफरेंट चीज़ें होती है, वो हम इसी यूनिट का जो लास्ट चैप्टर है cell cycle and cell division उस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो जो सेंट्रोजोम है वो बेसिकली हेल्प करता है सेल डिवीजन में, यानी एक से दो सेल जब बनते हैं उसमें हेल्प कर रहा होता है। अब सेल्स जो हैं, अब हमने यहाँ तक सेल के बारे में पढ़ लिया कि कितने टाइप के सेल हो सकते हैं, क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सेल्स की। तो अब हम लोग देखेंगे कि जो सेल्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा मतलब शेप और साइज और उनकी एक्टिविटीज़ में डिफर कर जाते हैं। मतलब ज़रूरी नहीं है कि कोई सेल छोटा है तो उसकी सेलुलर एक्टिविटी कम हो रही है उसके अंदर। मेरे कहने का मतलब है कि अगर जैसे मान लेते हैं एक रैट है और एक एलिफेंट है, एक रैट है हमारे पास और एक एलिफेंट है। रैट का सेल अगर इतना छोटा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो एलिफेंट का सेल है वो इतना बड़ा होगा, ऐसा कभी भी नहीं होता। हाँ, ऐसा हो सकता है कि जो रैट है उसके अंदर कम नंबर ऑफ सेल्स हों एलिफेंट के मुकाबले। मान लिया जाए कि रैट में, लेट सपोज कि रैट में केवल थ्री मिलियन सेल्स प्रेजेंट है, और अगर एलिफेंट में देखा जाए तो एलिफेंट की बॉडी काफ़ी बड़ी है। एलिफेंट की बॉडी बड़ी होने की वजह से उसके अंदर जो सेल का नंबर है, मैं बेसिकली नंबर की बात कर रहा हूँ, मैं साइज की बात नहीं कर रहा, जो नंबर है सेल का वो बहुत ही ज़्यादा होगा। लेट सपोज यहाँ पे दस से बारह मिलियन सेल्स होंगे, मैं जस्ट एक एग्जांपल दे रहा हूँ, वैसे तो मिलियन में तो होते ही नहीं है सेल्स, एग्जैक्टली बिलियंस में जाते हैं सेल, बिलियन ट्रिलियन इतने में चले जाते हैं। तो अब हम लोग बात करेंगे डिफरेंट डिफरेंट सेल, सेल के साइज़ की और शेप की। तो सबसे पहले हमारे पास एक एग्जांपल आया है जिसका नाम है माइकोप्लाज्मा। अब माइक्रो माइकोप्लाज्मा जो है वो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट है। माइकोप्लाज्मा के बारे में मैंने आपको बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के अंदर भी बताया था। माइकोप्लाज्मा जो है पूरे वर्ल्ड में अब तक का स्मॉलेस्ट नॉन सेल है, मतलब सबसे छोटा सेल, और साथ में ये जो है केवल 0.3 माइक्रोमीटर है लेंथ में, यानी सबसे स्मॉलेस्ट है। बट जो हमारे बैक्टीरिया होते हैं, बैक्टीरिया हमारे थ्री माइक्रोमीटर से लेके फाइव माइक्रोमीटर तक हो सकते हैं। माइकोप्लाज्मा एक बैक्टीरिया ही है एक टाइप का। अब लार्जेस्ट आइसोलेटेड सिंगल सेल, यानी सबसे बड़ा अकेला सेल कौन सा है, तो वो एक एग है ऑस्ट्रिच का। जो ऑस्ट्रिच का एग होता है वो सिंगल सेल्ड होता है। मैं आपको बता दूं ऑस्ट्रिच का जो एग है वो कैसा होता है, सिंगल सेल्ड होता है, और वो सबसे बड़ा सेल है जो कि अब तक हमें देखने को मिला है।
मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बात करते हैं। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में सबसे पहले हम लोग ह्यूमन रेड ब्लड सेल की बात करते हैं। तो ह्यूमन रेड ब्लड सेल जो है वो अबाउट सेवन माइक्रोमीटर का होता है अपने डायमीटर में। तो कई बार इस पे क्वेश्चन जैसे यहाँ पर हमें डायमीटर में बताया गया है सेवन माइक्रोमीटर का, तो क्वेश्चन ये पूछ दिया जाता है कि रेडियस में वो क्वेश्चन पूछ देते हैं और गलती से हम लोग सेवन माइक्रोमीटर पर टिक कर देते हैं। ऐसा नहीं है, इसका जो रेडियस में होगा वो थ्री पॉइंट फाइव माइक्रोमीटर होगा, तो आप इसको भी ध्यान रखें। अब सबसे लॉन्गेस्ट सेल की बात करें अगर हमारी बॉडी में कौन सा है, तो सबसे लॉन्गेस्ट सेल हमारी बॉडी या फिर किसी भी ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर जो कि कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन उसके अंदर हो रहा हो, तो नर्व सेल्स जो होते हैं वो सबसे बड़े सेल्स होते हैं। हमारे अंदर भी सबसे बड़े सेल्स नर्व सेल्स ही हैं। ये जो सेल्स हैं वो पूरी बॉडी में बहुत ही ज़्यादा फैले हुए होते हैं और नर्व सेल्स का जो शेप है वो बहुत ही ज़्यादा अलग-अलग होता है। जैसे वो कभी डिस्क शेप के हो जाते हैं, पॉलीगोनल शेप हो जाता है, उनका कॉलमनार हो जाता है, क्यूबॉइड हो जाता है, थ्रेड जैसा भी होता है। जैसा कि आपने न्यूरॉन का स्ट्रक्चर पढ़ा होगा, न्यूरॉन में हमने देखा था कि वो न्यूरॉन बहुत मतलब थ्रेड से रिजेंबल कर रहा था। और कई बार तो ये जो होते हैं वो इर्रेगुलर शेप के भी होते हैं। अब जो शेप होता है सेल का वो उसके फंक्शन से बहुत ही ज़्यादा, अ, मेल खाता है। यानी अगर हम लोग बात करते हैं कॉलमनार सेल्स की, तो हमारे विलाई आपने पढ़ा होगा कि विलाई जो होते हैं कुछ इस टाइप के स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं। तो ये हमारे बेसिकली किस टाइप के हैं, ये हमारे कॉलमनार टाइप के सेल्स हैं क्योंकि ये कॉलम जैसे खड़े हैं। तो कॉलम इनका फंक्शन आपको पता है कि ये एब्जॉर्प्शन एरिया को इंक्रीज़ करते हैं, तो एब्जॉर्प्शन एरिया को इंक्रीज़ कर रहे हैं इसीलिए इनको कॉलम जैसा बनाया गया है। तो आई होप आपको समझ आया होगा कि जो सेल का शेप होता है वो बेसिकली उसके फंक्शन पे भी डिपेंड करता है। अब हम लोग पूरी तरीके से प्रोकैरियोटिक सेल्स के बारे में पढ़ने जाएंगे। तो जो प्रोकैरियोटिक सेल्स होते हैं वो बेसिकली कुछ ऑर्गेनिजम्स ही हैं जो कि prokaryotic cell को बनाते हैं, मतलब prokaryotic cell के अंदर आते हैं। तो पहला ऑर्गेनिज्म जो है, पहला ग्रुप जो है हमारा बैक्टीरिया है, दूसरा ग्रुप हमारा ब्लू ग्रीन एल्गी है, तीसरा हमारा माइकोप्लाज्मा है और चौथा हमारा पीपीएलओ है। पीपीएलओ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आप कह सकते हैं फुल फॉर्म आपकी इसकी बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, प्लोरोनोमेनिया लाइक ऑर्गेनिजम्स। ये boards में काफ़ी ज़्यादा फेवरेट है और उसे पूछा भी जाता है। अब जो हमारे प्रोकैरियोटिक सेल्स होते हैं वो ज़्यादातर तो छोटे होते हैं और बहुत तेज़ी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, multiply more rapidly than eukaryotic cells. यानी ये जो सेल्स हैं हमारे प्रोकैरियोटिक सेल्स, ये यूकैरियोटिक सेल्स से बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। यानी समझ लीजिए कि अगर कोई एक यूकैरियोटिक सेल है जो कि दो घंटे में एक सेल से दो सेल बन रहा है, यानी सेल डिवीजन हो रहा है, और वहीं पे अगर हम लोग prokaryotic cell की बात करेंगे तो ये दो घंटे में लगभग लगभग दो सेल का पाँच छः सात इतने सेल हो सकते हैं। तो ये नंबर जो है ये काफ़ी तेज़ी से डिवाइड कर पाते हैं क्योंकि इनका जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है, तो एनर्जी कंजप्शन नीड भी जो है बहुत ज़्यादा कम होती है।
अब ये जो सेल्स हैं prokaryotic cell, वो बहुत ही ज़्यादा शेप और साइज में अलग-अलग होते हैं। अगर मैं आपको बैक्टीरिया का ही एग्जांपल लेके बताऊं, बैक्टीरिया के एग्जांपल हमने बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चैप्टर में भी पढ़ा था कि बैक्टीरिया की जो शेप होती है वो बेसिक चार टाइप की शेप होती है, और तो बहुत सारी तरीके की हो सकती है, लेकिन बेसिक जो कि जनरली होती है बैक्टीरिया की वो केवल चार तरीके की होती है। पहला जैसे कि हमारा बेसिलस, जिसको कि हम लोग रॉड लाइक, रॉड जैसा स्ट्रक्चर होता है। उसके बाद है हमारे कोकस जो कि स्फेरिकल शेप का होता है। उसके बाद है हमारा विब्रियो जो कि कोमा शेप का होता है, और उसके बाद है हमारा स्पाइरलम जो कि स्पाइरल शेप का होता है। हमारे एंड ऑर्गेनाइजेशन जो होता है हमारे prokaryotic cell का, वो बेसिकली सिमिलर होता है हमारे प्रोकैरियोट्स से, और बहुत ही ज़्यादा अलग-अलग वैरायटी आती है इसके अंदर शेप्स और फंक्शंस के अंदर। बेसिकली ये लाइन बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग है और कहना क्या चाहती है, ये लाइन कहना चाहती है कि जो prokaryotic cell है, जैसे हमें पता है ह्यूमंस के अंदर सेल्स होते हैं, सेल्स मिलके फिर टिश्यू बनाते हैं, बहुत सारे सेल ऐसे इकट्ठा होंगे और टिश्यू बना देंगे, फिर बहुत सारे टिश्यू इकट्ठा होंगे एक जगह और फिर वो जो है हमारे एक ऑर्गन बना देंगे। तो ऐसे जो है बेसिकली सिस्टम चलता है हमारे अंदर। अगर हम लोग बेसिकली ह्यूमन की बात करें या फिर किसी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात करें, बट अब हमें पता है कि prokaryotic सेल्स क्या होते हैं। Prokaryotic cells basically bacteria, bacteria में भी बहुत सारे जो ये ऑर्गेनिजम्स हैं ज़्यादातर यूनिसेलुलर होते हैं। अब यूनिसेलुलर होने की वजह से ये ज़्यादा सेल्स इनके पास नहीं होते, ज़्यादा सेल्स ना होने की वजह से इनकी जो शेप और जो साइज है वो इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं लाता, इतना ज़्यादा डिफरेंस जो है वो क्रिएट नहीं कर पाता। बट जो इनका फंक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा अलग हो जाता है और इस फंक्शन के अलग होने की वजह से जो इनके शेप्स हैं वो भी अलग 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 होते हैं। तो फंडामेंटली तो ये सारे सेम होते हैं, बट वैरायटी किसके अंदर आती है, इनके शेप्स के अंदर और इनके फंक्शंस के अंदर। फंडामेंटली अगर आप किसी भी prokaryotic cell को देखोगे तो आपको सब सारे के सारे प्रोकैरियोट्स की तरह लगेंगे, बट वैरायटी तब आएगी जब आप उनके शेप और फंक्शंस के बारे में देखेंगे। तो अब हम लोग देखते हैं प्रोकैरियोट्स के कुछ फीचर्स। प्रोकैरियोट्स के पास जो है वो सेल वॉल प्रेजेंट होती है, ये एक सबसे फर्स्ट पॉइंट। मैं आपको पॉइंट वाइज ये जो टॉपिक है prokaryotic cell अब यहाँ से समझाऊंगा। तो जो इसमें फर्स्ट पॉइंट है कि प्रोकैरियोट्स के पास सेल वॉल होती है और सेल मेम्ब्रेन होती है surrounding the cell membrane except in plasma mycoplasma. अब यहीं पर एक साथ में एक्सेप्शन भी दिया गया है, एक्सेप्शन को मैं स्टार से मार्क कर देता हूँ और साथ में हाईलाइट भी कर देता हूँ कि जो हमारा माइकोप्लाज्मा है, माइकोप्लाज्मा के अंदर जो है सेल वॉल हमारी प्रेजेंट नहीं होती। बाकी सभी प्रोकैरियोट्स के अंदर जो हमारी सेल वॉल है वो प्रेजेंट होती है, यानी बैक्टीरिया के अंदर भी होती है, पीपीएलओ के अंदर भी होती है। अब जो फ्लूइड मैट्रिक्स है, जो कि पूरा ये जो भरा हुआ है, जो भी हमारा ये मैट्रिक्स भरा हुआ है इस सेल के अंदर, जो कि सब में सेम होता है, जैसे स्लाइड साइटोप्लाज्मा जो मेन मैट्रिक्स है जो कि सेल को भर रहा है, उस मैट्रिक्स का नाम है साइटोप्लाज्मा। अब यहाँ पर कोई भी वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता। अब prokaryotic cell में हम पढ़ के आए थे वेल डिफाइंड न्यूक्लियस क्यों नहीं होता, क्योंकि इनके पास न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का काम क्या होता है, बेसिकली वो जेनेटिक मटेरियल को एक जगह बांध के रखता है। अब आप यहाँ देख पा रहे होंगे ये जो जेनेटिक मटेरियल है ये सब एक जगह इधर उधर फैले हुए हैं, तो बेसिकली क्या है, हम इनको देख पा रहे हैं, तो ये बेसिकली नेक्ड है, जेनेटिक मटेरियल जो है हम देख पा रहे हैं।
और ये जो जेनेटिक मटेरियल है वो ढका नहीं गया है, मतलब एक जगह इकट्ठा नहीं किया गया है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के थ्रू। अब यहाँ पर जो है हमारे जो प्रोकैरियोटिक सेल्स होते हैं उनके अंदर दो टाइप के डीएनए देखने को मिलते हैं। एक तो होता है हमारा जीनोमिक डीएनए और दूसरा एक और होता है हमारा स्मॉलर डीएनए। तो जो जीनोमिक डीएनए होता है वो क्या होता है? जीनोमिक डीएनए होता है वो डीएनए जो कि सिंगल क्रोमोसोम का हो, मतलब केवल एक ही क्रोमोसोम होगा और सर्कुलर होगा, वो गोल शेप में होगा, जैसे कि ये आपको दिख रहा है, this is a genomic DNA. ये क्या है हमारा जीनोमिक डीएनए है और ये केवल एक ही क्रोमोसोम है जो पूरा पूरा घूम रहा है और ये साथ में सर्कुलर भी है, तो यही हमारा जीनोमिक डीएनए है। अब बहुत सारे जो बैक्टीरिया हैं वो स्मॉल सर्कुलर डीएनए भी होता है उनके पास। Many bacteria have small circular DNA outside the genomic DNA. मतलब जीनोमिक डीएनए के बाद ये बाहर आपको जो ये छोटे-छोटे दिख रहे हैं डीएनए, ये जो डीएनए है इनको हम लोग प्लाज्मिड कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको मैं अपना फोर्थ पॉइंट बनाता हूँ, प्लाज्मिड। अब ये जो प्लाज्मिड है उसके पास कुछ यूनिक फिनोटिपिक कैरेक्टर्स होते हैं। Plasmid DNA confer certain unique phenotypic characters. Phenotypic का मतलब होता है कि फिजिकल कैरेक्टर्स, कुछ यूनिक फिजिकल कैरेक्टर्स जो है इसके पास प्रेजेंट होते हैं। अब ये जो हमारा फिनोटिपिक कैरेक्टर है उसमें से एक जो सबसे अच्छा कैरेक्टर है, one such character is resistant to antibiotics, यानी ये जो है रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है एंटीबायोटिक्स, एंटीबायोटिक्स को। अगर हम लोग हायर क्लासेस की बात करें तो हमें देखने को मिलता है कि जो प्लाज्मिड डीएनए है वो यूज़ किया जाता है, plasmid DNA use to monitor bacterial transformation. कई बार बैक्टीरिया क्या होता है, लोग अपनी एंटीबायोटिक का कोर्स जो है पूरा नहीं करते। एंटीबायोटिक का कोर्स पूरा ना करने से अगर वो बैक्टीरिया फ्यूचर में फिर अटैक करता है तो वो रेजिस्टेंट हो चुका है उस एंटीबायोटिक से। अब जो डोज है एंटीबायोटिक का वो और भी ज़्यादा हार्ड लेना पड़ेगा, तो बेसिकली सफ़र पेशेंट को ही करना पड़ेगा। इसीलिए हमें हमेशा एंटीबायोटिक का जो डोज है उसे पूरा कंप्लीट करना चाहिए। अब न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है वो हमें यूकैरियोट्स के अंदर देखने को मिलती है। अब यहाँ तक प्रोकैरियोट्स की बात थी, अब शायद ये खत्म हो गई। No organelles like eukaryotes are found in eukaryotes. अब ये जो इंपॉर्टेंट लाइन है ना, ये गोल्डन लाइन है, मतलब इस पे क्वेश्चन बहुत बार पूछ दिया गया है। असर्शन रीजन के जो क्वेश्चन है इससे काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। ये लाइन कहना क्या चाहती है, कोई भी ऑर्गेनेली जो कि यूकैरियोट्स में मिलती है हमें, वो हमें प्रोकैरियोट्स के अंदर नहीं देखने को मिलती। केवल एक ऑर्गेनेली है जो हमें यूकैरियोट्स और प्रोकैरियोट्स दोनों में देखने को मिलती है, जिसका नाम है राइबोसोम्स। और जो दूसरी बात इन्होंने लिखी है कि कोई भी ऑर्गेनेली, इन्होंने साफ-साफ लिख दिया है कि कोई भी ऑर्गेनेली यूकैरियोट्स और प्रोकैरियोट्स में सेम नहीं होती, केवल एक ही सेम है राइबोसोम्स, उसके अलावा कोई भी सेम नहीं है। तो जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उनके पास कुछ स्पेशल होता है इंक्लूजन्स की फॉर्म में। इंक्लूजन्स मतलब क्या? इंक्लूजन मतलब सेम, कुछ चीज़ें सेम होती हैं। और एक स्पेशलाइज्ड फॉर्म है सेल मेम्ब्रेन का जिसे इसमें कहा जाता है मीजोसोम। अब मीजोसोम जो है वो कैरेक्टरिस्टिक है प्रोकैरियोट्स का, मतलब प्रोकैरियोट्स की ये एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है मीजोसोम। ये जो है इनफोल्डिंग्स होती है सेल मेम्ब्रेन के अंदर।
अब इसके बाद यहाँ पर जो ये डायग्राम बना के कुछ कुछ साइज लिखे गए हैं, टिपिकल बैक्टीरिया का size 1 to 2 micrometer, PPLO का साइज 0.1 माइक्रोमीटर, वायरसेस का साइज 0.02 से लेकर 0.2 माइक्रोमीटर और एक टिपिकल यूकैरियोटिक सेल का साइज 10 माइक्रोमीटर। तो ये जो है हमें सबको याद रखना है क्योंकि इस पे क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आई होप ये आपको समझ आया होगा अभी तक prokaryotic cell पूरे तरीके से।